नमस्कार स्वागात है आपका बिहारी न्यूज में मैं रितन सेन भारती आज हम बात करेंगे गया इस्थित फल्गु नदी के बारे में बिहार के मुख मंतरी नितिश कुमार का ड्रीम पर्जेक्ट को लेकर मुख्च की नगरी में रहने वाले लोगों के लिए एक अच्छी ख़बर सामने आ रही है बिहार सरकार ने गया के लोगों से बादा किया था कि फल्गु नदी पर एक पूल बनाया जाया अब गया बासियों के लिए यहां अच्छी ख़बर सामने आ गई है जिसमें यह बताया जा रहा है कि फल्गु नदी को एक बार फिर से जीवित करने को रेकर जलस्तर को ठीक करने के लिए सरकार एक ड्रीम पूर्जेक्ट बनाने पर काम सुरू कर दी है अब को बता दें कि बिहार का पहला रवर डैम गया के फल्गु नदी पर देव घाट के समीप बनने जा रहा है वहीं रवर डैम निर्वान कार्ज भी सुरू हो गया है अब को बताने के बिहार के मुखमति निर्श कुमार ने पिछले 23 सितंबर 2020 को इसका आउनलाइन चिला नियास किया था इसके बाद अब डैम बनाने की परकिरिया सुरू हो गई है रवर डैम बन जाने के बाद से सालो भर अलगुन नदी में 3 मीटर तक पानी हमेशा रहेगा जिसके बाद विश्नू पद मंदिर और पिंड़ दान करने वाए स्रधालों के लिए सालो भर पिंड़ दान तरपन और सुराध कर्म में पानी मिलता रहेगा चुकि पितरी पक्षर मेला की अबधी के जवरान लाखों के संख्या में पिंड़ दानी आते हैं वहीं सालो भर देश बिदेश के कोनों कोने से लोग अपने पुरवजों के पिंड़ दान करने के लिए गया आते रहते हैं आपको बदा दें कि यह जो पूरा रवर डेंप है वो 277 कलोड रूपिय की लागस से बनाया जा रहा है और यह बिहार का एक लवता पहला रवर डेंप है यह रवर डेंप एक तो पिंड़ दानियों के लिए उतना ही महत्पूर्ण होगा जितना कि यह अकरसन का केंदर होगा हैदराबाद की NCC कमपनी के दोवारा डेंप का निर्मान कार सुरू किया गया है रवर डेंप के बन जाने से सालो भर फलगू नदी में तीन मीटर तक का पानी रहेगा जिसने विश्ण पद्बंदी के पिंड़ दान करने आये सरधारों को सालो भर पिंड़ दान और तरपन कार्ज गरम के लिए पानी मिलता रहेगा तरसल पित्रपक्ष मेला अबधी के दोरान लाखों के संक्यम पिर्दानी यहां आते हैं और सालो भर देश पिदेश के लोग यहां आते रहते हैं इस संबंध में गया के जिलाधिकारी अविशेक सी ने बताया कि गया जिले में रबर डैम की बहुत प्रतिचित यहां जना थी संबंध दिसंबर 2022 तक रबर डैम का निर्मान का अज पूरा हो जाएगा वहीं देव घार से सीता कुंड जाने के लिए स्टील ब्रीज का भी निर्मान कराया जाएगा इसी पर योजना में स्टील ब्रीज भी सामिल किया गया है ताकि उस्टा धालो आसानी से सीता कुंड जा सके उन्होंने कहा कि इसके निर्मान की जाने से गया रमणिया अस्थल यानि कि एक अकरसक अस्थन के रूप में सामने होगा जो कि काफी अकरसक होगा मुख्य अभियंता यानि कि इसके इंजिनियर अभय नाराइन ने इसको लेकर विश्टित में जानकारी देते हुए कहा कि इस डैम्प से आम लोगों और परियाटकों की तरह भी काफी असानी हो जाएगी इसमें लोहे के गेट की जगह रवर का वैलून होगा उन्होंने कहा कि इसमें पांस स्पैन का निर्मान होगा प्रते का स्पैन यानि की पाये के बीच में गुबारे लगा होगा नदी में तीन मीटर पानी आने तक गुबारे को रोका जाएगा अधिक पानी आने पर गुबारे को हवा कम करके उसे नीचे और पानी में बहादी जाएगा तक कि डैम सुरचिसरत के डैम की चौडाई जो है 411 मीटर होगी नदी के दोनों किनारों की ढलाई की जाएगी एस्पैन की गहराई 24 से 28 मीटर की होगी यहां पाथवे का निर्मान किया जाएगा जिससे तीर्थियाती असानी से पिंडबेदी तक पहुँच सके आपको बता दें की परतीबर से पृतीपैक्श मेले के मौके में आएगर लाकोशर धालों अपने पुरबजों की मुक्ष परापते के लिए पिंडदान करने के लिए वहां पहुँचते हैं बिहार और बिहार से जुड़ो ही और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियूज के साथ मुझे दीजिए इजाज़त धन्यवाद